Hello friends, welcome to my YouTube channel. Exercise 13.2 से क्वेश्चन नंबर 6 करेंगे। A contractor estimates that three persons could rewire Jasminder's house in four days. एक कॉन्ट्रैक्टर है, उसने अंदाज़ा लगाया कि जसमिंदर के घर को रिवायर करने के लिए अगर वो तीन आदमी लगाता है तो वो चार दिन में हो जाएगा। If he uses four persons instead of three, अगर वो तीन की जगह चार आदमी लगा देता है उसी काम को करने के लिए, तो how long should they take to complete the job, तो फिर कितना टाइम लगेगा उस काम को पूरा करने के लिए। देखिए यहाँ पे क्या हो रहा है कि जसमिंदर के घर को रिवायर करना है, अगर तीन आदमी लगाए जाएं तो चार दिन में काम पूरा हो जाएगा। अगर वो कॉन्ट्रैक्टर चार आदमी लगा दे तो फिर वो काम कितने दिन में होगा। तो दो चीज़ें हैं यहाँ पे, एक तो है नंबर ऑफ पर्सन्स और एक है नंबर ऑफ डेज। यही हम अपने बॉक्स में भरेंगे। तो नंबर ऑफ पर्सन्स और नंबर ऑफ डेज। अगर वो तीन पर्सन लगाता है तो काम चार दिन में हो जाएगा, ये हमको गिवन है। तो नंबर ऑफ पर्सन में तीन अगर हैं तो काम चार दिन में हो जाएगा। अगर तीन की जगह चार आदमी लगा दिए जाएं तो फिर वो काम कितने दिन में होगा, ये आपसे पूछा है। तो यहाँ पर पर्सन्स और डेज, इनका हमें पहले ये देखना है कि ये किस रिलेशन में है। देखिए काम जितना है वो सेम टू सेम है, ना काम घट रहा है ना बढ़ रहा है। अगर तीन आदमी उस काम को चार दिन में कर रहे हैं, अगर आदमी बढ़ा दें तो फिर काम जल्दी हो जाएगा। यानी कि आदमी अगर बढ़ते हैं, यानी कि पर्सन्स को अगर हम बढ़ा देंगे तो काम फिर वो जल्दी हो जाएगा, तो जो डेज है ना वो आपके कम आएंगे। तो यहाँ पे पर्सन्स और डेज है ये Inverse प्रोपोर्शन में, यानी कि उल्टा है। तो पहले तो हम ये लिखेंगे कि हमें निकालना क्या है, हमें निकालना है नंबर ऑफ डेज, तो इसको हम एक्स मान लेंगे और लिखेंगे let number of days is equal to x. अब हमें पता चल गया कि ये इनवर्स रिलेशन में है, तो पहले यही लिखेंगे हम कि यहाँ पर here number of persons and number of days are in inverse proportion. और जब Inverse प्रोपोर्शन होता है तो इन दोनों का प्रोडक्ट इन दोनों के प्रोडक्ट के बराबर आता है, यानी थ्री इंटू फोर बराबर होगा फोर इंटू एक्स के। अब यहां से एक्स की वैल्यू निकल जाएगी, वही आपका आंसर होगा। तो एक्स की वैल्यू निकालने के लिए थ्री इंटू फोर अपनी जगह पे ही रहेगा, एक्स के पास जो फोर मल्टीप्लाई में है ये यहां पर आकर डिवाइड में हो जाएगा, तो यहाँ फोर से फोर कट गया पूरा पूरा, थ्री बच गया आपका आंसर। तो x की वैल्यू आई थ्री। तो वो जो काम है वो अब तीन दिन में पूरा हो जाएगा अगर चार आदमी लगा दिए जाएं। तो आपका आंसर यही है, तो आंसर थ्री डेज। क्वेश्चन खत्म। तो इस वीडियो में बस इतना ही। नेक्स्ट क्वेश्चंस के लिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।